भारत ने आसमान में आज एक और एतिहास रश्टिया है। इजरो ने आज स्मॉल सेटिलाइट लॉंच वीकल 3 की तीसरी और अंतिम डेवलपमेंटल फ्लाइट से एक अर्थ अब्जर्वेशन सेटिलाइट यानि पृत्वी अवलोकन उबग्रह लॉंच कर दिया। इससे धर अगस्त को नई सेटिलाइट की लॉंचिंग कर दी। जी हां इजरो यानि भारती अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने अपने लेटिस्ट अर्थ अब्जर्वेशन सेटिलाइट यूएस एट को आज सुभा अठ्था 16 अगस्त की सुभा 9 बचकर 17 मिनिट पर सफल लॉंच किया इजरो कि इस कडम से भारत अब धरती की धड़कन सुन पाएगा अगर इजरो का मिशन सफल रहता है तो फिर भारत को आपदाओं की जानकारी समय से मिल जाएगी इसे स्मॉल सेटिलाइट लॉंच वीकल यानि प्रक्षेपण यान SSLV D3 की तीसरी और अंतिम उडान के जरिये लॉंच किया गया है अर्थ अब्जर्वेशन उब्ग्रह और स्टार्ट अप कंपनी स्पेस रिक्षा के सर जीरो सेटिलाइट को ले जाने वाले भारत के छोटे प्रक्षे पढ़्यान SSLV के लॉंचिंग की उल्टी गिंती शुक्रवार तड़के धाई बज़े श शुक्रवार सुभा लगभग 9 बच कर 17 मिनिट पर 500 किलोग्राम की वहन शमतावाला SSLV 175.5 किलोग्राम वजन वाले माइक्रो सेटिलाइट यूएस एट को लेकर उडान भरा उपग्रह का जीवन काल एक साल तै किया गया है भारती अंतरिक शनुसंधान संगठन के अनुसा SSLV रॉकेट मिनी माइक्रो या नैनो अपग्रहों से 500 किलोग्राम को 500 किलोमीटर की कक्षा में लॉंच करने में सक्षम है रॉकेट के तीन चरण ठोस इंधिन द्वारा संचालित होते हैं जबकि अंतिम वेलोसिटी ट्रिमिंग मॉड्यूल में तरल इंधिन का इस्तमाल हो 24 स्थित अंतरिक शेत्र के स्टार्ट अप स्पेस रिक्षा के लिए SR-0 इसका पहला उग्रह होगा इस बीच इजरो ने कहा कि US-8 मिशिन के प्रात्मिकों देशों में माइक्रो सेटलाइट को डिजाइन करना और विक्सित करना शामिल है साथी माइक्रो सेटलाइट बस के स अनरूप पेलोज उपकरन बनाना और भविश्र के परिचालन उपग्रहों के लिए आवश्यक नई प्राद्योगियों को शामिल करना भी शामिल है इस रोका ये मिशिन भारत के साथ साथ पूरी दुनिया के लिए खास है इसकी सफलता से भारत धरती की धड़कन को सुन प इसका दुर्वियान लगभग 175.5 किलोग्राम है और ये लगभग 420 वाट बिजली उत्पन्न करता है इस रोने कहा कि उग्र SSLV D3 358 लांच वहन के साथ इंटरफेस करता है आपको मारे वीडियो कैसे लगते हैं कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंथ सब्सक्राइब करें